पर। जमास्व स्था कुछ दोस्तो मेरा नाम अधिल राजपरूइथ है और पॉलिसी वजार पार्टनर में आप कीस तरीके से पार्टनर बन सकते हैं पार्टनर बने के बाद आप किस तरीके से पॉलिसी लॉगिन कर सकते हैं सपोर्ड आपको कार का इंशुर्च नाना हो बाइक का इंशुरेंश बनाना ओफिज मैं बना है कौ आप न्याता है या इस पूरे वीडियो से related आप मुझे contact कर पाएंगे policy लेने से related claim तब भी नहीं तो अगर आप online लेंगे तो आपको कौन help परेगा आपको खुद को नहीं पता होगा कि आपको किसे contact करना है तो एक बार हाँ registration करने से पहले आप मुझे जरूर contact करिए और कोड लेने के लिए जो document लगेंगे वो document में आपको pen card देना है pen card देना है cancel चेक देना है जिसे account में आपको commission चाहिए आपका mobile नमबर आपका email आइडी mark sheet की copy जो 10 वी या उसे अधिक की copy होनी चाहिए एक address proof में आपको आदार करके अलावा कोई भी address proof आप दे सकते हैं तो यह और पासपूर साइड आपका photo यह मुझे मेरे mobile नमबर पर वाट्सअप भी करता है या email आईडी पर मुझे email भी करता है उसके बाद में आपका code open हो जाएगा code open होने के बाद आप किस तरीके से policy login करता है आए देखते हैं सबसे पहले आप तो सबसे पहले आप इंटरनेट के तरू पीबी पार्टनर्स डाट कॉम पर जाएंगे पीबी पार्टनर्स डाट कॉम आपको यहां पर देखने को मिलेगा इस साइट पर जाएंगे और यहां पर login का option आएगा यहां पर आप अपना mobile नमबर डाल सकता है यह पार्टनर कोड डाल सकता है यह तब ही कर पाएंगे जब पहले आपका कोड बना हुआ होगा तो यहां पर mobile नमबर और पार्टनर कोड डाल देजिए अब आप आपकी पॉलिशी बज़ार की जो आपके खुद के अकॉंच पर चले जाएंगे वहां पर आपको सेल नाउ करके एक option नज़र आएगा आपको सेल नाउ पर क्लिक करना है उसके बाद में आपको कार, तूब बेला और कॉमर्सियल एंड हेल्थ के option नज़र आएंगे सपोस्थ कि आपको कार का इंसुरेंस करना है तो आप कार का इंसुरेंस पर क्लिक करिए यहां पर आप गारी का नंबर डाल चकते हैं गारी का नंबर गारी का नंबर डालने के बाद आपको यहां से सलेक्ट करना है कि गारी कौन से ब्रांड की है, तो सपोस्थ फोर्ड की है, गारी तो फोर्ड सलेक्ट कर लिया, सपोस्थ उसका मॉरल फीगो है तो आपने यहां से फीगो सलेक्ट कर लिया, सपोस्थ गारी डीजल की है तो तो आपने CC select कर लिया, suppose गाड़ी का registration year यह है, तो आपने यह से select कर लिया, यहाँ पर आपका नाम जो RC के अनुसार है, वो RC के अनुसार नाम, आपका email ID और आपका mobile number आपको डालना है, यह सब करने के बाद आपको click करना है, तो आपकी expiry date गाड़ी की कब है, वो आप पूरानी policies में देख करके, यहाँ से आप select कर सकते हैं, अगर को पूराना claim किया है, तो yes करिए, नहीं तो no करिए, उसके बाद आपको यहाँ पर बहुत सारी company के third party और comprehensive plan आपको दिखने शुरू हो जाएंगे, ठीक है, सपोर्ज अगर आप यहाँ पर आईडीवी सलाक करना चाहते हो, अपने हिसाब से तो आप यहाँ से, अगर comprehensive policy ले रहते हैं, तो आप यहाँ से select IDV कर सकते हैं, आप अपने हिसाब से select करना चाहते हैं गाड़ी का IDV, तो आप अपने हिसाब से भी कर सकते हैं कि suppose आप यहां पे 2,64 बजा तक ले सकते हैं IDV अपनी गाड़ी का value तो आपको जो भी अपने हिसाब से रखना है आप यहां से select कर सकते हैं premium उस हिसाब से आएगा उसके बाद आपका last time no claim bonus कितना था वो आप यहां से select कर सकते हैं और past में जाकर के आपको यहां पे क्या-क्या additional चीज़े add करनी है वो भी आप यहां से select कर सकते हैं as per customer need अब आप देखेंगे यहां पे आपको बहुत सारी company के comprehensive और third party insurance plan देखने को मिल रहे हैं अब suppose कि आपको यहां से purchase करना है कोई एक policy suppose आपको digit की policy भाई करनी है तो आपने यहां पे click करिए इससे पहले मैं बताऊं कि आप यहां पे यहां पे आप policy detail पे click करिए तो यहां पे बहुत अच्छा चीज़े आए जाएगी कि क्या-क्या इसके अंदर cover होंगे आप view all करके देख सकते हैं क्या-क्या cover नहीं होंगे वो भी आप यहां से select करके देख सकते हैं और premium breakup आप देखना चाहते हैं तो breakup में किस तरीके से basic premium आएगा किस तरीके से third party cover आएगा कैसे honor driver का आएगा NCB का benefit मिलेगा GST के साथ में total किस तरीके से premium आएगा आप यहां से देख सकते हैं और इसके उपर आप click करिए यहां आप सारी details fit कर सकते हैं आप अपनी जो customer की details हैं जो honor हैं उसका address डालिए consistency में है, pin code आप डालिए यहां पे उसके बाद में आप किनको nominee रखना साथ है nominee का नाम और nominee के साथ क्या relation है nominee की age क्या है वो डालिए उसके बाद आप next button पे click करिए यहां पे आपको गारी की सारे details डालनी है कि गारी का policy अगर पूरानी insurance में कौनसी company का आपका insurance का और चल रहा था उसका policy नंबर क्या है वो डालिए यहां पे आपकी गारी का engine नंबर क्या है आपकी गारी का registration date आपका RC copy में मिलेगा पुरानी जो policy है वो comprehensive अगर यहां से select करिए अगर कारी में ownership चेंज हुआ यह से no करिए और currently loan पे है कि नहीं वो यहां से आप select करिए यह सब select करने के बाद summary and payment पे प्लिक करिए उसके बाद आप summary and payment पे जाईए अब आपको यहां पे pay successfully पे आपको collect क्लिक करना है और इस तरीके से यहां पे आपको काफी option मिलेंगे आपको credit card से pay करना है net banking, upi, wallet, debit card सारे options आपको यहां पे नजर आएंगे आपको किस से pay करना है वहां आप card number डाल दिए उसके बाद card पे जो नाम है वो डालिए आपको यहां से डाउनलोड करिए customer को email पे बैजिए या आप खुद customer हो तो खुद यहां पे save कर लेजिए आप अपना नाम डाल दिजिए यहां पर आप अपना mobile नबर यहां पर डाल सकते हैं अब आप यहां से आप क्लिक करिए खुद के लिए इंचर्ण चाहिए खुद के वाइप के लिए बच्चों के लिए आप यहां से करिए continue पर क्लिक करिए आपकी जो CT है वो आप यहां से CT सेलेक्ट करकता है को पहले से बीमारी हो तो सलेक्ट करकता है नहीं तो none of these पर क्लिक करिए व्यू प्लान पर जाएए आपको यहां पर बहुत सारे प्लान्स मिल जाएंगे और यहां से आप health insurance policy भी sale कर सकते हैं buy कर सकते हैं thank you so much तो फिर से में एक बार repeat करता हूँ कि अगर आपको policy लेना है कि या code लेना है तो एक बार मेरा number पर जरूर से जरूर contact करिए 9909403412 या मेरा जो code है वो जरूर mention करिए यह reference code में IAP8185 repeat करता हूँ IAP8185 पर यह reference number डालिए और जब भी आप code लो तो मुझे जरूर uniform करिए ताकि मैं आपको help कर पाऊ तो आपने देखा policy बाजार के साथ में जूड़ना कितना आसान है और policy बाजार के तुरू policy बेचना और कितना आसान है सिर्फ 5 मिनिट के अंदर customer की policy बन जाएगी customer को benefit हो जाएगा कि वो comparison कर पाएगा इतनी सारी company के साथ में customer health insurance policy भी इतनी सारी company का comparison करके भाई कर रखता है और थोड़े टाम है आपको इसी तरीके से life insurance policies की भी जानगारी आपको इसी पोर्टल पे मिलेगे और आप यहां से sale कर पाएगे तो आईए policy वज़ाद जो कि इंडिया का सबसे बड़ा platform है online policy sale करने का उसके साथ जुड़िये और अपनी यह भी income आण करिये और जिनको आप policy बेचरों जारतर आपे जान पैसन वाले होंगे तो उनको भी comparison करके सस्ते में policy provide कर रही है और उनको भी benefit कर रही है और हाँ मेरा mobile number है 999403412 इस पे code लेने से पहले contact करना ना भूले नहीं तो आप किस से संपर करेंगे code लेने के बाद आप खुद नहीं जानते होंगे और अगर आप मेरा reference code यूज़ करना चाहते है जब आप register कर रहे हो तो आप ज़रूर यूज़ करिए IAP8185 IAP8185 यह ज़रूर से आप reference code में यूज़ कर रख रहे है Thank you so much Thank you